हेलो जाहिन दोस्तों मैं शुबमा आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूटूब चैनल शुबमी क्लासिस में आज हम एक आर्मे का कंप्लीट पूरे 50 प्रस्णों का मौडल टेस्ट पेपर डिसकस करने वाले हैं जिसके अंदर हम समान्ने ग्यान, समान्ने विज् और रिजनिंग चारो सेक्षन कवर करेंगे मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको जरूर हल्फू लगेगा सभी को अपना कंप्लीट टेस्ट लगाना है चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं तो देखिएगा प्रस्णों की संख्या टोटल 50 है और मैं आपको टार्गेट और किसके बीच लड़ा गया था ऑप्शन आपके सामने है आज किसी भी प्रस्ण के ऑप्शन नहीं बोले जाएंगे डिरेक्ट कोश्चन और डिरेक्ट आंसर की तरफ चलेंगे तो आंसर मैच करिए अगर आप सभी ने आपे ऑप्शन बी को आंसर दिया है मुहम्मद गोर जो आंसर दे रहे हैं इलतुत मिश उन सभी का आंसर बिलकुल करेक्ट है इकता प्रथा की शुरुआत इलतुत मिश के द्वारा की गई थी कोशन नमबर थर्ड सामने स्क्रीन पर आंसर करिए भारत का प्रथम वाइसराय कौन था हूँ वाद दा फर्स्ट वाइसराय ओफ इंडिया ओप्शन बी जिनों ने आंसर दिया है लौड कैनिंग उन सभी का आंसर बिलकुल करेक्ट है भारत का प्रथम वाइसराय लौड कैनिंग थे चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट कोशन की तरफ कोशन नमबर फॉर आपके सामने स्क्रीन पर शेत्रफल की दृष्टी से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है विच इस दा स्मालेस्ट कंट्री इन दा वर्ल्ड इन टर्म्स ओफ एरिया तो यहां पर जो भी यहां पर ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं वेटिकन सिटी उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है टेस्ट सभी को कंप्लीट लगाना है कोशन नमबर फाइव आपके सामने स्क्रीन पर भारत और चीन के मध्धे सीमा रेखा का निर्धारन किस वर्ष क किया गया था जल्दी से इस प्रश्न का अंसर करिए इन वीचियर वाजदा बॉंडरी लाइन बिट्वीन इंडिया एंड चाइना डेटर माइंड तो देखिए सबसे बहले आपको पता होना चाहिए भारत और चीन के मध्धे जो सीमा रेखा है उसको क्या बोलते हैं मैक मो और इसका निर्धारण सन 1914 में हुआ था आपका डी यहां पर बिर्कुल परफेक्ट आंसर है क्या सभी ने आप्शन डी को आंसर किया है चलिए कोश्चन नमबर सीक्स आपके सामने स्क्रीन पर आंसर करिए कोलेरु जील किस राज्य में स्थित है इन विज स्टीट इस दा का कोलेरु लेक लोकेटेड तो कोलेरु जील यहां आंधर परदेश में हैं आप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर है जिनों ने आप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है Q7 देखिए और इसका आंसर करिए पटना किस नदी के किनारे इस्थित है पटना is situated on the banks of which river Option D आपका correct answer एगा पटना जो है यह गंगर नदी के किनारे इस्थित है जो भी Option D को आंसर दे रहे हैं उनका आंसर correct है Q8 आपके सामने स्क्रीन पर है सविधान सभा की प्रारूप समीती में कुल कितने सदस्य थे How many members were there in the drafting committee of the constituent assembly Option आपका यहाँ पर C बिल्कुल correct answer है जिनोंने साथ आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल right है Next बढ़ते हैं question number 9 की तरफ सविधान सभा की प्रारूप समीती के अध्यक्ष कौन थे Very very important और बहुत बार पूछा गया प्रशन Who was the chairman of the drafting committee of the constituent assembly Option A जो आंसर दे रहे हैं BRM बेड कर उन सभी का आंसर correct है Answer match करते जाएगा last में सभी का score comment box में चाहिए ही चाहिए Question number 10 देखिए जी सामने Option D आपका correct answer होगा Question number 11 आपके सामने है 12 जनवरी आपका answer correct है साथ में 15 जनवरी आपको पता होना चाहिए थल सेना दिवस मनाते हैं Army Day मनाया जाता है 21 जून को क्या मनाया जाता है अंतरास्ट्रिय योग दिवस अंतरास्ट्रिय योग दिवस और 22 मार्च को आपको पता है विश्व जल दिवस के रूप में मनाते है चलिए Next बढ़ते हैं Question number 12 की तरफ आपके सामने स्क्रीन पर इसका answer करिए ग्यानपीट पुरुसकार किस शेत्र में दिया जाता है In which field is the ग्यानपीट आवार्ड गिवन Answer match करिए क्या सभी ने Option C को answer दिया है ग्यानपीट पुरुसकार साहित्य के शेत्र में दिया जाने वाला सर्वस्रेष्ट पुरुसकार है Question number 13 है आपके सामने इसका answer करिए पंच तंत्र की रचना किस ने की है Who composed the पंच तंत्रा Answer match करिए जो भी Option B को answer दे रहे हैं विश्नु शर्मा उनका answer correct है पंच तंत्र की रचना किस ने की है तो विश्नु शर्मा ने की है Question number आपके सामने 14 है स्क्रीन पर विश्व व्यापार संग्ठन की स्थापना किस वर्ष हुई थी विश्व व्यापार संग्ठन याने की WTO की बात कर रहे है World Trade Organization Option B आपका correct answer आएगा 1995 में WTO की स्थापना हुई थी और देखीगा इससे पहले इसको GET के नाम से जाना जाता था 1995 में इसे WTO बनाया गया Question number 15 है Section A का last question येन किस देश की मुद्रा है येन इस दा करंसी of which country जल्दी से answer करिए option आपके सामने स्क्रीन पर है क्या answer करेंगे येन किस देश की मुद्रा है answer match करिए जिनोंने भी option D को answer दिया है Japan उनका answer correct है साथ में आपको बहरीन की मुद्रा भी पता होनी चाहिए बहरीन की मुद्रा क्या है तो दिनार है इसके साथ आपको होंग कॉंग की मुद्रा पता होनी चाहिए होंग कॉंग की मुद्रा क्या है होंग कॉंग डॉलर और वियत नाम की मुद्रा आपके exam में एक बर पूछा गया है वियत नाम की currency क्या है डॉंग है तो यहाँ पर आपका section A complete होता है बढ़ते हैं section B की तरफ question number 16 का answer करिए विद्धुधारा का SI मातरक क्या है और देखिएगा जब आप last में score कमेंट करेंगे तो सभी को section wise कमेंट करना है कि section A में आपका कितना score हुआ है section B में section C में और section D में clear है question number 16 का answer करिए विद्धुधारा का SI मातरक क्या है option D जो answer दे रहे हैं MPR उन सभी का answer बिलकुल correct है question number 17 की तरफ चलते हैं आपके सामने निवन में से कौन सी विद्धुधुध चुम्प किये तरंगे नहीं है very very important question है और इसको बोल सकते हैं थोड़ा सा medium level का question है which of the following are not electromagnetic waves option या पे आपका D correct answer होगा बीटा की रंड यह और विद्धुधुध चुम्प की एक तरंग है clear है option D जिनने answer दिया है उनका answer correct है question number 18 देखिए पानी से भीगे ब्रश के बालों का आपस में चिपकना किसका उदाहरन है option सामने screen पर हैं समय चाहिए तो आप session को रोक सकते हैं option A जो answer दे रहे हैं surface tension उन सभी का answer बिल्कुल correct है next बढ़ते हैं question number 19 की तरफ सामने screen पर प्रकाश का वेग अधिक्तम कहां होता है where is the speed of light maximum तो answer match करिए क्या सभी option C को answer दे रहे हैं निर्वात में प्रकाश का वेग सरवादिक होता है question number 20 देखिए किस रंग का प्रकिर्णन सरवादिक होता है which color has maximum scattering देखिए इस question का मतलब क्या है कि निम्न में से कोन सरंग है जो सरवादिक फैलता है यानि कि जिसका तरंग धैर्रे सबसे कम होगा वही रंग सरवादिक फैलेगा यहां पर option A आपका correct answer है बैंगनी रंग का प्रकिर्णन सरवादिक होता है question number 21 देखिए इलेक्ट्रोन की खोच किसने की थी who discovered electron option C आपका correct answer रहेगा इलेक्ट्रोन की खोच किसने की है तो JJ Thompson ने की है क्या सभी ने option C को answer दिया है चलिए question number 22 देखिए वाईू की गतीम आपने का यंत्र कौन सा है which instrument is used to measure wind speed option D जिनोंने answer दिया है animal meter उनका answer बिलकुल राइट है वाईू की गतीम आपने का यंत्र cryometer आपको पता होना चाहिए निमन तापमान मापने का यंत्र है निमन तापमान मापने का यंत्र है barometer आपको पता है वाईू मंडले दबाव barometer से मापा जाता है अंपियर मिटर आपको पता ही है विद्धुधारा मापते हैं तेईस नंबर कोशन देखिए जी सामने स्क्रीन पर रेडियो का अविश्कार किस ने किया था? Who invented the radio? ओप्शन C आपका correct answer होगा रेडियो का अविश्कार मारकोनी के द्वारा किया गया है क्या सभी ने ओप्शन C को आंसर दिया है? 24 नंबर कोशन देखिए जी सामने स्क्रीन पर T ने तथा C सा मिलकर किस धातु का निर्मान करते हैं? ओप्शन सारे स्क्रीन पर हैं जल्दी से आंसर करिए आंसर मैच करिए जो भी यहां पर आप्शन D को आंसर दे रहे हैं टांका याने किस सोल्डर उनका आंसर करेक्ट है कॉशन नंबर 25 देखिएगा जी सामने स्क्रीन पर बरफ का पिघलना किसका उदारन है? मेल्टिंग ओफ आइस is an example of तो बरफ का पिघलना यह एक भोतिक परिवर्तन का उदारन है आप्शन आपका एक करेक्ट आंसर है 26 नंबर कोशन देखिएगा सामने स्क्रीन पर इलेक्ट्रोन ग्रहन करने की प्रविर्थी क्या कहलाती है? आंसर मैच करिए जो भी यहाँ पर आप्शन बी को आंसर दे रहे हैं अब करन उनका आंसर करेक्ट है और अगर आपसे पूछ ले इलेक्ट्रोन त्यागने की प्रविर्थी क्या कहलाती है? है ना, अबंडन तो यहाँ पर आपको आक्सी करन आंसर करना है कोशन नंबर 27 देखीगा आपके सामने स्क्रीन पर है इसका आंसर करिए किसे भविश्य का इंधन कहा जाता है और देखीगा बहुत दिन से आपकी क्लास नहीं हो रही थी आज आपकी क्लास हुई है और आप सभी को बता दूँ शायद आपकी एक या दो दिन अभी क्लास नहीं हो पाएगी उसका में रिजन यह है कि थोड़ा सा अपना हेल्थ इशू चल रहा है जैसी मैं अच्छे से रीकवर होता हूँ उसके बाद आपकी क्लास इस कॉंटिनू रहेंगी इसलिए आप बहुत सारे बच्छे जो कॉल कर रहे थे कि क्लास नहीं हो रही है तो क्लास आज मैंने लिए है शायद एक या दो दिन क्लास ना हो पाए या फिर रेगलर भी हो सकती है तो यहाँ पे जिनोंने भी आप्शन बी को आंसर दिया है भविष्चे का इंदन हाइड्रोजन को बोलते हैं उनका आंसर करेक्ट है और देखीगा आप से ज़्यादा हामें टेंशन होती है क्लास लेने की आपकी रिविजन और प्रैक्टिस कंटिन्यू करवाने की कॉशन नंबर 28 देखिए सामने स्क्रीन पर तत्वों के वरगी करण से संबंधित अस्टक का नियम का प्रतिपादन किसने किया था ओप्शन यापे जिनोंने भी डी को आंसर दिया है न्यू लैंड्स उनका आंसर करेक्ट है अस्टक का नियम किसने दिया है तो न्यू लैंड्स ने दिया है ध्यान रखीगा और ये शायद 23 मार्च जो 2021 में एक्जाम हुआ था उसके अंदर ये वाला कोश्चन पूछा जा चुका है कोश्चन नमबर 29 है समाने विज्ञान का सेकिंड लास्ट कोश्चन कमरे के ताप पर द्रव की अवस्था में रहने वाली धातू कौन सी है देखीगा आपसे धातू पूछा है है ना कोश्चन को थोड़ा से चेंज कर दिया है अगर मैं आपसे पूछू हूँ कि द्रव अवस्था में रहने वाली धातू कौन सी है तो आप असानी से आंसर दे देंगे सेम वही कोश्चन है बस कोश्चन क्या बोला है कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली धातू कौन सी है तो यहाँ पे आपको मर्कुरी आंसर करना है ऑप्शन भी करेक्ट आंसर है और अगर आपसे अधातू पूछ था तब आप सभी को क्या आंसर करना था ब् अप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हैगा कास्टिक सोडा को सोडियम हाइड्रोकसाइड का जाता है इसका फोर्मूला होता है एन ए ओ एच ध्यान रखिएगा तो यहाँ पे आपका सेक्शन ए सेक्शन भी दोनों कंप्लीट होते हैं बढ़ते हैं सेक्शन सी की तरफ मैट्स आने की गनित और देखीगा टेस्ट आपको बिल्कुल कंप्लीट लगाना है लास्ट में सभी का स्कोर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए ही चाहिए इसका अंसर करिए कोशन नंबर 31 आपके सामने स्क्रीन पर सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर लिगा अगर आपका कोई और मी की त्यारी करता है उसे हमारा चैनल जरूर शेर क्रेंगे और यदि आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए है आप इस हमारे चैनल पे नए हैं तो सभी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना है तो देखि बढ़ते हैं स्व друг कि तरफ चार की पावर 3 कितना होता है 64 माइनस 2 की पावर 3 करेंगे तो यह आपका 8 बन जाएगा अब 64 में से आपको 8 मैनेस करना है तो यहाँ पर आपका 56 option B जो है यह बिल्कुल correct answer है क्या सभी ने option B को answer किया है चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ question number 32 आपके सामने screen पर इसका answer करिए 80 प्रतिशत को भीन में बदलिए बिल्कुल easy question है आपके सामने तो जब भी प्रतिशत को भीन में बदलना हो तो हम क्या करते हैं इसको 100 से भाग कर देते हैं simple सी बात है 20 चोके 80 और यहाँ पे इस पंजे सो फोर बाई फाइव ऑप्शन सी जो आंसर दे रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है को कोशन नंबर 33 देखिएगा आपके सामने जो कोशन इजी इजी है उनको हम फटा-फट से डिसकस करेंगे कोशन नंबर 33 देखिए एक ग्राम कितने डैसी ग्राम के बराबर होता है इसका अंसर करिए एक ग्राम कितने डैसी ग्राम के बराबर होता है जल्दी से अंसर करिए इसमें तो आपको कोई भी solution नहीं करना ये तो आपको direct पता होनी चाहिए value तो देखिए जो एक gram है इसके अंदर total 10 जैसी gram होते हैं option आपका B याँ पर बिल्कुल correct answer है next question number 34 आपके सामने आपको LCM गयात करना है और value आपको याँ पे fraction में दी हुई है value आपको दी रखी है 2 by 3 next आपको दी है 1 by 5 next आपको दी है 6 by 4 और next value आपको दी है 4 by 2 तो देखिए जब भी value आपकी fraction में दी हो और आपको क्या निकालना है LCM निकालना हो तो जो उपर value होती है इनका हम LCM लेते हैं और जो नीचे वाली value है इनका हम HCF लेते हैं clear है सभी को तो देखिए अगर हम उपर LCM लेंगे तो उपर जो है आपका 12 LCM आएगा और नीचे जो आपका HCF होगा वो कितना आएगा एक आएगा तो यहाँ पे जिनोंने भी option B को answer दिया है उनका answer बिलकुल right है चलिए question number 35 की तरफ चलते हैं आपके सामने screen पर इसका answer करिए किसी संभाहू तरिभूज का शेतरफल 36 root 3 वर्ग cm है उसकी भुजा की लंबाई कितनी होगी बिलकुल simple question है आपके सामने बस आपको value पता होनी चाहिए formula पता होना चाहिए और answer आपके सामने है देखिए संभाहू तरिभूज का जो area होता है उसका formula क्या होता है root 3 by 4 a square clear और आपको जो area दिया है वो कितना दे रखा है यहाँ पे 36 root 3 आपको value दे रखी है clear है सभी को तो देखिए यह root 3 से आपका यहाँ पे root 3 cancel हो गया यह 4 इधर जाके जब 3 में multiply होगा sorry यहाँ पे 36 है है ना यह 4 इधर जाके जब 36 में multiply होगा तो यहाँ पे a square की value कितनी बन जाएगी 6 चोके 24 का 4 हंसिल 2 चारतिया 12 और 2 14 यहाँ पे a square की value बनेगी 144 अगर a square की value 144 है तो a की value कितनी बन जाएगी 12 बन जाएगी क्योंकि 12 का स्क्वेर 144 होता है तो यहां पर option D आपका बिल्कुल correct answer है उस संभाहु त्रिभुच की परतेक भुजा की लंबाई 12 cm है 36 number question देखे जी आपके सामने screen पर किसी संभा में उसका आधा जोडने पर और फिर दो घटाने पर हमें 16 प्राप्त होता है वैस संभा क्या है कैसे करेंगे इस question को देखे माना मैंने वैस संभा क्या है एक्स है आप option से भी कर सकते हैं इसमें कोई issue नहीं है पर मैं basic से लेके चलूँगा माना मैने वैसंख्या x है और इसमें उसका आधा जोड़ा है x में हमको क्या जोड़ना है x बटे 2 जोड़ना है क्योंकि इसका आधा जोड़ना है राइट अब इसका आधा जोड़िये पहले इसका हम आधा जोड़ेंगे तो यहां पे कितना बनेगा 2x प्लस x और डिवाइड वाई आपका 2 हो जाएगा राइट और फिर हमको क्या करना है 2 माइनस करना है उसके बाद हमें 16 प्राप्त हो रहा है यही है ना वैल्यू अब देखिए अब पहले आपको यह वाली वैल्यू जो है इसको भी solve करना पड़ेगा देखिए 2x प्लस x माइनस 4 डिवाइड बाइ 2 यह आपका solve करके बनेगा और इसकी वैल्यू आपको 16 दी है तो यह 2 इदर जाके जब 16 में multiply होगा तो यहाँ पे कितना बन जाएगा यहाँ पे आपका 32 बन जाएगा clear यह माइनस का 4 इदर जाके 32 में जबा हो जाएगा तो यहाँ पे टोटल वैल्यू कितनी बन जाएगी सब कुछ माइनस करके मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ 36 clear है सभी को अब यहाँ पे solve कर लीजिए यहाँ पे 2x है और यहाँ पे x है यह टोटल कितना बन गया आपका 3x बन गया और 3x की value आपको 36 दे रखी है तो यहाँ पे आपकी x की value कितनी आ जाएगी 12 आ जाएगी option आपका a जो है यह बिलकुल correct answer है बताए क्या सभी ने option a को answer दिया है आप option से अगर करते हैं तो आप इस question को और जल्दी solve कर सकते थे question number 37 देखिए आपके सामने स्क्रीन पर इसका answer करिए किसी वृत की 37 cm है उसका व्यास कितना होगा सबसे easy question है आज का मैथ का देखिए व्यास क्या होता है त्रिज्या का double होता है दो गुणा होता है अगर किसी वृत की 37 cm है तो उसका व्यास 14 cm होगा सिंपल option C आपका यहां पर correct answer है question number 38 देखिए जी सामने स्क्रीन पर इसका answer करिए यदि x ratio y 4 ratio 3 है तो 2x plus 3y ratio 3x plus 2y का मान बताना है अब हमको यहां पर x की value 4 दे रखी है already और y की value हमको 3 दे रखी है already direct आपको value put करनी है और आपका answer आपके सामने है यहां पर put करेंगे 4 दूनी 8 प्लस 3 तिया 9 clear है यहां पर ratio यहां पर दिखिएगा 4 तिया 12 प्लस 3 दूनी 6 अब ratio बना लिजिएगा यहां पर 9 और 8 कितने हो गए 17 हो गए 12 और 6 कितने हो गए 18 हो गए 17 ratio 18 option D आपका बिलकुल perfect answer है क्या सभी ने यहां पर option D को answer दिया है question number 39 आपके सामने screen पर है इसका answer करिए 76 को 7 ratio 5 ratio 3 ratio 4 के अनुपात में विभक्त करने पर सबसे छोटा भाग क्या होगा तो देखिए सबसे पहले हमको क्या करना है इन ratio का total कर लेना है क्योंकि हमको already total value दे रखी है तो ratio का total करेंगे तो 7 और 5 बारा बारा तीन पंदरा पंदरा और 4 उननिस ratio में total है 19 का और actual में total कितना दे रखा है 76 का दे रखा है तो यहां से हम एक ratio की value निकालेंगे तो एक ratio की value कितनी हो जाएगी 4 हो जाएगी हमको सबसे छोटा भाग निकालना है तो सबसे छोटा ratio देख लो सबसे छोटा रेशो तीन है अगर एक रेशो की वेल्यू चार है तो तीन रेशो की वेल्यू कितनी हो जाएगी चार गुणा तीन कर दीजिए यहाँ पर भी आपका बारा ओप्शन एक औरेक्ट आंसर होगा कोशन नमबर 40 देखिजी आपके सामने स्क्रीन पर इसका अंसर करिए चार लगातार सम संख्याओं का ओसत तेईस है इन संख्याओं में सबसे छोटी संख्या क्या होगी तो देखे पहले हम क्या कर लेते हैं देखे चार लगातार सम संख्याओं का ओसत कितना है तेईस है अगर चार संख्याओं का ओसत तेईस है तो इन चारो संख्याओं का टोटल कितना होगा 4 को 23 से गुणा करेंगे 4 संख्याओं का टोटल आ जाएगा तो देखी 4 तीया 12 को 2 हनसील 1 4 दूनी 8 और 1 9 92 क्या है इन चारो संख्याओं का टोटल है सबसे चोटी संख्या निकालनी है माना मैंने सबसे चोटी संख्या क्या है x है अब क्योंकि सभी सम संख्याएं हैं तो सभी में 2-2 का अंतर होगा तो अगली सम संख्या कितनी होगी x प्लस 2 होगी इससे अगली सम संख्या कितनी होगी x प्लस 4 होगी और सबसे बड़ी सम संख्या हो जाएगी x प्लस 6 और इन सब का टोटल आपको कितना दिया है 92 दिया है सिंपल है अब जो x x वाली वैल्यू है इनको आप अलग से जोड लीजिए 1, 2, 3, 4 4 x है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 4 x प्लस 4, 2, 6 6 और 6, 12 4 x प्लस 12 की वैल्यू कितनी है 92 है यह 12 इधर जाके जब 92 में माइनस होगा तो यहाँ से 4 x की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी 80 हो जाएगी तो 4 से अगर हम 80 को भाग करेंगे तो x की वैल्यू आपकी 20 आएगी यहाँ पे option b आपका correct answer है क्योंकि हमने सबसे छोटी संख्या क्या मानी थी x मानी थी क्या सभी ने option b को answer किया है चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ question number 41 आपके सामने स्क्रीन पर है इसका answer करिए इस प्रस्न का answer करिए question है कि दो समान लंबाई की रेल गाडियां एक दूसरी की विपरित दिशा में 30 मीटर पर 30 सेकिंड तथा 20 मीटर पर 30 सेकिंड की गति से एक दूसरे को 4 सेकिंड में पार करती है पर तेक रेल गाड़ी की लंबाई कितनी है simple सा logic है देखे जब भी दो रेल गाड़ीयां एक दूसरे की विपरित दिशा में जाएं तो speed जो है यह हमेशा क्या हो जाती है add हो जाती है और distance जो इन रेल गाड़ी की लंबाई है वो हमेशा जुड़ता है clear अब यहाँ पर देखे यहाँ पर मैं formula लगा देता हूँ distance का clear देखे माना मैंने पहली रेल गाड़ी की लंबाई कितनी है x है clear क्योंकि दो समान लंबाई की लंबाई की लगाड़ियां है तो यानि कि दोनों की लंबाई हो जाएगी 2x क्योंकि सेम लंबाई है दोनों की राइट अब यहाँ पर देखे divide by एक की speed है 30 मिटर परती सेकिंड और दूसरी की speed है 20 मिटर परती सेकिंड अब दोनों एक दूसरी की विपरीद है तो speed हो जाएगी relative speed 50 मिटर परती सेकिंड और पार करने में कितना समय लग रहा है इनको 4 सेकिंड का समय लग रहा है इतना clear है यहाँ पर हमने time वाला formula लगाया है distance upon speed clear अब देखिए यह 50 इधर जाके 4 में multiply हो जाएगा तो यहाँ पर 2X की value कितनी आजाएगी 200 आजाएगी हमको बतानी है प्रतेक रिलगाडी की लंबाई तो यहाँ से 2 से हम 200 को भाग करेंगे तो X की value कितनी आएगी आपकी 100 आजाएगी 100 meter option D आपका correct answer है प्रतेक रिलगाडी की लंबाई 100 meter है question number 42 देखिए जी आपके सामने screen पर इसका answer करिए जल्दी से answer करिए और इस question को हम direct approach के साथ solve करेंगे एक वस्तू 5 प्रतिशत लाब में बेचने पर 5 प्रतिशत हानी में बेचने की तुलना में पंद्रा रुपे अधिक प्राप्त होते हैं वस्तू का क्रे मुल्ले क्या है क्रे मुल्ले यानि की 100 प्रतिशत की value आपको बतानी है अब ध्यान से देखिए जब भी आपके सामने ऐसा प्रशन दिखाई दे एक तरफ लाब हो रहा है और एक तरफ फानी हो रही है और इनका जो अंतर है आपको 15 रुपे या कुछ भी दिया है राइट एक तरफ लाब है एक तरफ फानी है तो हमको क्या करना है इन दोनों को आपस में जोड देना है जो की हो जाएगा आपका 10% और यहाँ पे आपको value कितनी दिरखी है अंतर दिया है 15 का 10% की value आपको इसके बराबर कर देनी है अगर दोनों तरफ लाब लाब होता या फिर दोनों तरफ हानी हानी होती तो हमको minus करना था क्लिर है अब हमको क्रे मुले निकालना है यानि की हमको 100% की value निकालनी है अगर 10% की value 15 है तो 100% की value आपको निकालनी है क्या हो जाएगी cross multiply करिएगा आपका answer आपके सामने होगा तो यहाँ पे 15 गुणा 100 हो गया नीचे आपका कितना आजाएगा 10 आजाएगा 0 से आपकी 0 cancel 150 रूपे आपका क्रे मुले होगा option B correct answer है क्या सभी ने option B को answer दिया है चलिए question number 43 के दर चलते हैं आपके सामने screen पर इसका answer करिए कोन सीधनराशी दो वर्षों में 4 परतिशद वार्षिक चकरविर्दी व्याज की दर से 1352 रूपे हो जाएगी अब इस question को हम क्या करते हैं प्रिंसिपल रेशो अमाउंट वाले फॉर्मूले से solve करेंगे अमाउंट मतलब समझते हो मिश्रधन और प्रिंसिपल क्या होता है आपका मूलधन होता है अब इस question को करने के लिए हम क्या करेंगे यह 1352 रूपे हो जाएगी यह आपको अमाउंट दे रखा है मिश्रधन दे रखा है clear अब देखिए सबसे पहले क्या करना है step देखिए यह आपको जो दर दे रखी है 4 प्रतिशत इसको हम fraction में लिख लेंगे 4 बटा 100 करेंगे तो यह आपका 1 बटा 25 बन जाएगा अब नीचे वाली जो value है 25 यह आपकी मूलधन की value हो जाएगी राइट अब 25 है उपर क्या है एक है अगर हम 25 में एक जोड़ दे जो की ब्याज है तो यह 26 बन जाएगा और यह 26 क्या हो जाएगा आपका मिश्रधन हो जाएगा आपको ऐसे लिखना है अब क्यूंकि समय दो वर्ष का दिया है तो आपको क्या कर देना है इनके उपर स्क्वेर कर देना है 25 का स्क्वेर कितना होता है 625 26 का स्क्वेर कितना होता है 676 होता है अब देखे ध्यान से यहाँ पे amount जो है यह ratio में 676 है परंतु actual में 1352 है यानि कि 676 की value कितनी है ratio में 1352 दे रखी है यहाँ से एक ratio की value निकाल लीजिए यहाँ से एक ratio की value कितनी आ जाएगी 2 के बराबर आ जाएगी क्योंकि 676 को अगर हम 2 से गुणा करें तो 1352 प्राप्त होता है हमको मूलधन निकालना है अगर एक ratio की value 2 है मूलधन का ratio कितना है 625 है तो 2 को 625 से गुणा करना है आपको और यहाँ पे 1350 रूपे यहाँ पे आपका 1250 रूपे correct answer होगा क्या सभी ने option D को answer किया है जिनोंने option D को answer दिया है उनका answer correct है ऐसे question को आप directly भी solve कर सकते हैं इस तरीके से principal ratio amount वाले तरीके से चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ question number 44 आपके सामने question number 44 है इसका answer करिए एक पासे को फेका जाता है तो उपर 4 आने की प्राइकता कितनी होगी simple सा question है देखिए एक पासे में कितने अंक होते हैं total 6 अंक होते हैं एक दो तीन चार पांच छे राइट अब हमको बोला है total 4 आने की प्राइकता कितनी होगी total sample space कितने हैं यहाँ पे 6 हैं अगर हम एक पासे को एक ही बार फेकेंगे तो 4 जो है वो कितनी बार आ सकता है एक ही बार आ सकता है तो यहाँ पे 1 by 6 option C आपका right answer है क्या सभी ने यहाँ पे option C को answer दिया है चलिए यहीं पर देखिए आपसे कई question पूछ सकता है आपसे पूछ सकता है sum संख्याएं आने की प्राइकता कितनी होगी तो total 3 sum संख्याएं हैं तो यहाँ पे आपका 3 by 6 हो जाएगा याने की 1 by 2 answer आ जाएगा ऐसे ही आपको वीशम संख्याएं भी पूछ सकता है आपसे prime नंबर भी पूछ सकता है question number 45 है math का last question इसका answer दिजिए इसके बाद last के 5 प्रशन आपके reasoning के हैं question पढ़िए और थोड़ा सा important question है अच्छे level का question है 15 वर्श बाद एक आदमी उससे चार गुणा बड़ा हो जाएगा जितना वह 15 वर्श पूर्व था उसकी वर्तमान आयू क्या है देखे यहाँ पर जो बीच वाली लाइन है इसको मैं लिख लेता हूँ present राइट यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं यह लाइन past की है और जो नीचे वाली लाइन है यह मैं कर देता हूँ future की clear देखे बोला है कि 15 वर्श बाद एक आदमी उससे 4 गुणा हो जाएगा जितना वह 15 वर्श पूर्व था अब माना मैंने वह व्यक्ति 15 वर्श पूर्व कितनी आयू का था च्पा आयू का था 15 वर्श पहले तो वर्तमान में कितना हो जाएगा एकस सफ्पलस 15 का हो जाएगा राइट है ना और future में कितने का हो जाएगा 15 वर्श बाद तो 15 वर्श बाद यह है 15 पलस 30 का हो जाएगा इतना clear है अब यहां पर ध्यान से देखिए कि वह आदमी अपने 15 वर्ष पूर्व की आयू का 4 गुणा हो जाता है 15 वर्ष पहले उसकी आयू X थी तो वह 4 गुणा हो जाएगा 15 वर्ष बात तो वह कितना हो जाएगा 4 X हो जाएगा क्या इतना सभी को समझ में आया है यानि कि X x plus 30 की जो value है वो किसके बराबर है 4x के बराबर है इतना clear है अब यह x इधर जाके जब 4x में minus होगा तो यहाँ पे 30 बराबर कितना बनेगा 3x बनेगा राइट तीन से हम 30 को भाग करेंगे तो x की value कितनी हो जाएगी 10 हो जाएगी अब यहाँ पर समझिए x की value कितनी आ गई 10 आ गई और x हमने क्या माना था 15 वर्ष पहले की आयू थी x जो की है आपकी 10 वर्ष आपको बोला है वर्तमान आयू ग्याद करनी है अब क्यूंकि यह 15 वर्ष पहले की आयू है तो वर्तमान आयू कितनी हो जाएगी 10 पलस 15 कर देंगे तो 25 यह आपका option c correct answer है क्या सभी ने य लास्ट के 5 प्रशन है इसके बाद आपकी चुट्टी है कि हाईग्रो मीटर अगर आदरता से संबंदित है तो बैरो मीटर किस से संबंदित होगा तो देखे हाईग्रो मीटर से हम आदरता मापते हैं तो बैरो मीटर से हम क्या मापेंगे दबाव मापेंगे option आपका b जो ह और इसका आंसर कर दीजिए कोश्यान नमबर 47 का आंसर करिए आपको बोला है कि किसी कोड़ भाशा में प्लांट को क्यों M B O U लिखा जाता है तो उसी कोड़ भाशा में ग्रांट को कैसे लिखा जाएगा देखिए सिंपल सी है यहां पे क्या है सिर्फ और सिर्फ प्लस वन प्लस वन किया हुआ है P के बाद क्यों आता है L के बाद M आता है A के बाद B आता है सिर्फ प्लस वन का लॉजिक लगा है तो यहां पर दीजिए कि G के बाद क्या आएगा G के बाद आपका H आएगा R के बाद क्या आएगा आपका S आएगा A के बाद B N के बाद O T के बाद U ये देख लिजिए कौन से option है और वही आपका option correct answer होगा यहाँ पर जीनों ने भी option A को answer किया है उनका answer correct है question number आपके सामने 48 है इसका answer करिए निम्द लिखित में से वीशम पद का चयन करें देखे यहाँ पर जो भी option C को answer दे रहे है सिका उनका answer correct है ये सबी क्या है देखे रूपिया भी जो है मुद्रा है भारत की और बहुत सारी Asian country की ऐसे ही लीरा भी क्या है एक मुद्रा है दिनार भी क्या है मुद्रा है परंतु सिका मुद्रा नहीं है देखे रूपे में भी सिका होता है लीरा में भी सिका हो सकता है इसमें भी सिका हो सकता है तो यहाँ पर जिनोंने भी option C को answer दिया है उनका answer correct है question number 49 है आज का second last question इसका अंसर करिए जल्दी से आंसर करिए कौन सा लोजिक लग रहा है यहां पर आपकी कौन सी संख्या आएगी तो यहां पर दिखीगा क्या हो रहा है माइनस तीन हो रहा है 13 में से 3 करेंगे माइनस 10 10 में से 3 माइनस करेंगे 7 7 में से 3 माइनस किया 4 और 4 में से 3 माइनस करेंगे तो 1 option C correct answer है Question number 50 है आज का last question इसका answer करिए जल्दी से यहाँ पे कौन सा logic लग रहा है इसका answer जल्दी से करिए तो बढ़ते हैं solution के दर देखिए 12 और 2 कितने होते हैं 14 17 और 4 कितने होते हैं 21 21 और 5 कितने होते हैं 26 तो 26 में आगे हमको 6 जोड़ना पड़ेगा 26 और 6 कितने हो जाएंगे 32 हो जाएंगे option आपका C यहाँ पे बिल्कुल correct answer हो जाएगा क्या सभी ने option C को answer दिया है तो दोस्तों ये थे आपके आज के पूरे की पूरे 50 प्रस्णों का मॉडल पेपर आर्मी का मैं उम्मीद करूँगा सेशन आपको जरूर हल्फू लगा होगा बताईएगा इन 50 प्रस्णों में आपके कितने कोशन करेक्ट हुए है सबी को स्कोर जो है ये सेक्शन वाइस कमेंट करना है कि सेक्शन A में कितने राइट हुए हैं सेक्शन B में, सेक्शन C में और सेक्शन D में लाइक, शेर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा हो सकता है आपकी एक यां दो दिन क्लासिस और मिस हो जाएं पर कोशिश करूँगा कि आपकी क्लास अब कंटीनू रहे चलिए, इसी के साथ मिलते हैं किसी और अच्छे सेशन के साथ तब तक के लिए, जय हिंद, जय भारत